Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज हम बनाएंगे आलू से बहुत ही टेस्टी सा potato moon bite. तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने तीन बड़े आलू ले लिए हैं बॉईल करके। तो आलूओं को ना बॉईल करके उसे ठंडा कर ले, रूम टेम्परेचर पर आ जाए, गरम गरम ग्रेट ना करें, नहीं तो बहुत ज़्यादा ये स्टिकी हो जाएंगे। तो सारे तीनों आलू को हमने अच्छे से ग्रेट कर लेना है। उसके बाद इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेंगे, चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे एक बड़ा चम्मच। और यहाँ पर मैंने एक चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग ली है, तो जो पिज़्ज़ा मसाला होता है वो वही है ये। आप चाहो तो ऑरिगेनो भी ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पर मैंने दो चीज़ क्यूब्स लिए थे, उसे भी हम ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये प्रोसेस चीज़ लिया है, आप चाहो तो मोज़रेला चीज़ का भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए दोनों क्यूब को हमें अच्छे से इसमें ग्रेट कर लेना है, बहुत ही अच्छा टेस्ट देखिए। उसके बाद बाइंडिंग के लिए यहाँ पर मैंने चार बड़े चम्मच मैदे का यूज़ किया है। तो इसमें मैदा कितना यूज़ होगा वो डिपेंड करता है कि हमारे आलू में कितना ज़्यादा स्टार्च है, हमें इसका स्टार्च उसे बैलेंस करना है। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैंने चार चम्मच मैदा का यूज़ किया है। तो अच्छे से हम पहले मिला लेंगे इसे, उसके बाद हम देखेंगे हमें आगे और मैदा की ज़रूरत पड़ती है नहीं। आप चाहो तो मैदे की जगह कॉर्नफ्लोर या फिर चावल का आटा भी इसमें ऐड कर सकते हो।
तो अभी भी हमारे
आलू का जो मिक्स है थोड़ा सा स्टिकी है, तो यहाँ पर ना मैं काली मिर्च का पाउडर डालना भूल गई थी, आप पहले ही ऐड कर लें। तो यहाँ पर मैं स्टेज पर ऐड कर रही हूँ। इसमें मैं दो चम्मच चावल का आटा भी ऐड कर रही हूँ ताकि थोड़ा सा मॉइस्चर आलू में था, अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए, उसके लिए यहाँ पर मैंने चावल का आटा यूज़ किया है। तो अच्छे से मिला लेंगे। हमें इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए जिस तरह से हम आटा लगा लेते हैं ना डो की तरह, उस तरह की हमें इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। तो अच्छे से मिला लेंगे आटे को। उसके बाद देखिए ये परफेक्टली हमारा जो डो है बन करके तैयार है, सॉफ्ट सा। अब इसमें से हम एक बड़ी सी लोई यानी कि बड़ा सा बॉल तोड़ लेंगे कुछ इस तरह से। अब चकले पर हम थोड़ा सा मैदा या फिर चावल का आटा डस्ट करके इस बॉल पर भी थोड़ा सा आटा लगा लेंगे और अच्छे से इसे बेल लेंगे। तो हल्के हल्के हाथों से बेलें ताकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है ये। तो हल्का हल्का हम इसके ऊपर बेलन चला लेंगे। इसकी थिकनेस हमें रखनी है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना, थोड़ा सा मोटा ही बेलेंगे। तो बहुत ही ईजीली ये इस तरह से बन कर के तैयार हो जाएगा। खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है ये snack. उसके बाद यहाँ पर मैंने इस तरह से छोटी सी मेरे पास एक कप थी तो उससे मैं कट करें। अब चाहो तो आपके पास कुकी कटर हो या फिर आप बॉटल का जो ढक्कन होता है उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से हम इसमें कट्स लगा लेंगे छोटे छोटे मून्स की तरह। तो देखिए कितने प्यारे से इस तरह से बन कर के तैयार होंगे। तो सेम प्रोसेस से हम सारे इस तरह से कट कर लेंगे इसी शेप में। आप चाहो तो इसे french fries की तरह लंबे लंबे भी कट कर सकते हो।
पर इस तरह से दिखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं। तो सारा जो है हमें इस तरह से ही काट करके रेडी कर लेना है। आप चाहो तो इसे इस तरह से कट करके ना फ्रीज़र में फ्रीज़ करके भी रख सकते हो तीन से चार दिन तक। फिर जब आपका मन करे बस इसे निकाल कर आप डीप फ्राई कर दें। तो देखिए कुछ इस तरह से इसे हमने कट कर लेना है हाफ़ मून की शेप में। तो बस अब इन्हें हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है अच्छे से। तेल को गरम कर लें, उसके बाद एक एक करके हमारे जो मून बाइट्स है उन्हें हम ऐड कर लेंगे। हाई फ्लेम पर ही हमें ये प्रोसेस करना है। तो सारे जितनी कढ़ाई में आ सके उतने ऐड करें। तो जैसे ये थोड़े से फ्राई हो जाएंगे ना, ये खुद ही ऊपर आ जाएंगे, इस तरह से तैरने लगेंगे। तो बस इन्हें हमें गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। बहुत ही टेस्टी, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही फ्लेवरफुल ये वाला जो aloo ka nashta बन करके तैयार होगा, मस्ट ट्राई रेसिपी है। तो आप भी ज़रूर बना कर देखिएगा। तो बस यहाँ पे हमारे potato moon bites बन करके तैयार है। इसे हम निकाल लेते हैं तेल से बाहर। तो सेम प्रोसेस से हमें सारे नाश्ते को इसी तरह से फ्राई कर लेना है। तो इसे आप सर्व करें टमाटो केचप या फिर चटनी के साथ। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।